Hello and welcome to Allviews, मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सभी लोगों ने अभी तक अपना DFCCIL का आंसर की देख लिया होगा, तो मैं यहां पर आया हूं आपके साथ लेकर के ऑब्जेक्शंस, जो क्वेश्चंस हम लोग ऑब्जेक्शंस कर सकते हैं उनके लिए। मेरे पास अभी सारे क्वेश्चंस नहीं है, पर मैंने जो जो क्वेश्चंस देखे हैं जिस एग्जाम में मैं अपीयर हुआ था उसके आंसर्स मेरे पास यहाँ पर अवेलेबल है, उसके अनुसार मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, ये क्वेश्चन है आपकी जो आई हुई है आपकी, मैं बता दूं कि ये ट्वेंटी एट्थ को आई हुई है और ये थर्ड शिफ्ट की क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्वेश्चन क्या है, DFCCIL is being funded through a debt to equity ratio of, right. The जो आंसर दिया गया है वो दिया गया है टू इज टू वन। मैं मानता हूँ ये आंसर सही है DFCCIL के अनुसार, पर आपको पता होगा, आप करंट अफेयर्स वगैरह को फॉलो करते होंगे ऑब्वियसली, तो आपको पता होगा कि PIB नाम की कोई चीज़ होती है इंडिया में, और एज पर PIB इसका आंसर थ्री इज टू वन होना चाहिए, जिस वजह से मैं कहता हूं कि हम लोग इस क्वेश्चन को कर सकते हैं क्या, ऑब्जेक्शन इस पर रेज कर सकते हैं, राइट। देखिए मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं। देखिए ये PIB के है, आप इस लिंक पर जाएंगे, मैं लिंक नीचे डाल दूंगा, आपको पता चलेगा। इसमें क्लियरली मेंशन है कि डेब्ट to equity ratio is three is to one, right. और ये DFCCIL की वेबसाइट से निकाली गई है, जहां पर ये कहते हैं डेब्ट to equity ratio is two is to one. तो जब यहाँ पर इस तरह की एम्बिग्विटी है आंसर में, तो definitely we can raise objection on that question, right. ये जो दूसरी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है आपकी junior executive की, junior executive की, ठीक है। ये पेपर हुई है थर्टी एट को और ये सेकंड शिफ्ट की पेपर है, राइट। आप देख सकते हैं due to increase in 20% of the price of the wheat, the consumer decreases his consumption by 15%. What is the total change in expenditure? तो आप जितने लोगों ने भी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा, I am pretty sure आपका आंसर आया होगा 2%, और जबकि इसमें कहीं ये ऑप्शन है ही नहीं, तो definitely we can raise objection on this question. इसका सॉल्यूशन ये है कि 20% increase, right, then 15% decrease, right. और अभी हम लोग इसको करेंगे 20 into 15 by 100%, we can get 2%। दूसरा तरीका है जो हम लोग ये कह सकते हैं, देखिए ये हमारा क्या है, price into quantity equals to expenditure, ये हो जाती है 1.20 इंक्रीज होकर के, तो ये बन जाती है इतनी वैल्यू, और ये बन जाती है 0.85 डिक्रीज होकर के क्वांटिटी। मान लेते हैं ये एक्सपेंडिचर E1 था और ये E2 था, जब आप देखेंगे तो ये आपको निकल के आएगा, ये वाली वैल्यू निकल कर आएगी one hundred two one point, sorry, one point zero two P Q equals to E two. तो आप इसकी वैल्यू यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगी 1.02 E1 equals to E2। आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर भी आंसर हमारा 2% आता है। आप किसी भी तरह से इसे सब्जेक्टिव वे में बना लें या ऑब्जेक्टिव वे में बना लें, आपको आंसर इसकी 2% मिलने वाली है। तो इन दोनों क्वेश्चन की आप आईडी देख सकते हैं या सर्च कर सकते हैं अपने जाकर के। अगर आपके पास भी ये दोनों क्वेश्चन हैं तो आप ऑब्जेक्शन रेस करें मैं भी इस क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन डालने वाला हूँ डेफिनेटली। सो आगे अगर क्वेश्चंस कोई मिलते हैं तो डेफिनेटली उस पर भी देखा जाएगा कि क्या ऑब्जेक्शंस होता है या नहीं होता है। मैं यहाँ पर एक लिंक शेयर कर रहा हूँ, Telegram लिंक, अगर आप वहाँ ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं कि किस क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन डालना है या नहीं डालना है। Till then tata bye bye, thank you so much.